यह उचिती है कि फिर से सवाल पूछा जाए कश्मीरी पंडितों का क्या मगर 30 साल का अनुभव यह बताता है कि यह सवाल कई तरफ से आएगा और कोई जवाब नहीं आएगा कभी कश्मीरी पंडितों की आवाज क्यों नहीं उठाई और आज एक वर्ग है जो कहता है बात करता है इंटॉलरेंस की, human rights की कहां थे यह लोग जब कश्मीरी पंडितों के साथ यह हो रहा था यह सवाल खोकला ही नहीं एक खिलवाड बन चुका है जो कश्मीरी पंडितों के जख्मों को फिर से हरा कर देता है पहले उन्हें उम्मीद देता है कि उनके मसलों का एक असल हल निकलेगा और आखरी में निराशा थमा देता है और साथ ही साथ यह मसल्मानों के खिलाफ भावना को बढ़ाता है मैं और मेरा परिवार तीस साल पहले कश्मीर से निकले और वापस नहीं लोट पाए मैं उस घटना के तीस साल बाद तीन सवाल पूछना चाहता हूँ जो कश्मीर के घाओं पर मरम लगाने से जुड़े है पहला सवाल जिन लोगों को मारा गया उनके और उनके परिवारों के लिए नयाय किस तरह से मिलेगा दूसरा सवाल कश्मीरी पंडितों की पैचान को कैसे बचाय रखा जा सकता है तीसरा सवाल कश्मीरी पंडितों के वापस आने के लिए क्या कदम उठाने होंगे 30 साल बाद कितने लोग मारे गए इसका भी सही आगड़ा हमारे पास नहीं है 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने मारे गए लोगों से जुड़ी याचिका को खारिज कर दिया अगर सरकार और भारत के लोग इस वेशे को इतना ही जरूरी समझते हैं तो आज तक एक निश्पक्ष, पारदर्शी, न्यायक आयो का घटन क्यों नहीं किया गया न्याय करने के लिए लोगों की व्यक्तिगत जिम्यदारी तएक करनी होगी किसने किसकी हत्या की? कश्मीरी पंडित या कश्मीरी मुसल्मान, इन्हें एक समू के रूप में करधरे में खड़ा करने से हम नयाय और सच दोनों से दूर हो जाते हैं और इस प्रक्राय में सबसे दुखद ये है कि हम एक समू की पीड़ा का इस्तमाल दूसरे समू को पीड़ित करने की खुली छूट देकर करते हैं 1990 के बाद कश्मीरी पंडितों का सबसे बड़ा नुकसान, उनकी कश्मीरी पहचान का खतम हो जाना है अगर कश्मीरी लोगों के लिए हमारे पास वास्त में हमदर्दी है तो हमें उनकी संस्कृती बचाने की असल कोशिश करनी चाहिए खाली में अनुचेद 35 एपर लिये गए फैसले ना की सिर्फ कश्मीरी मुसल्मानों की बलकि कश्मीरी पंडितों की जबान, पहचान और संस्कृती को खत्रे में डाल दिया है निर्वासन के 30 साल बाद भी मेरे पास स्थ्याई न्यागरिक होने का हक था कुछ लोग कश्मीरी संस्कृती में काफी घर्व रखते हैं लेकिन वे तब भी गाटी को बाहरी लोगों से भरने के हिमायती हैं सीदे सीदे बोला जाए तो ये आपसी बरवादी को दावत देने वाला कदम है भारत के कई राज्यों के पास अपनी पहचान को बचाय रखने का कानूनन हक है कश्मीर भी ऐसे कानून का हकदार है लगबग हर कोई एकमत है कि कश्मीरी पंडितों को गाटी में लोटने का पूरा हक है लेकिन इस सहमती को हम अभी तक खाली ट्रांजिट कैमपों और कागजी योजनाओं में ही तबदील कर पाए है जब कश्मीरी पंडित कहते हैं कि वो वापस आएंगे तो ये वापसी कैसी दिखती है ना ये एक डरे हुए लोगों की वापसी हो सकती है ना एक समुदायों के बीच में बटे हुए कश्मीर में वापसी हो सकती है ये गर वापसी तब ही हो सकती है जब हर कश्मीरी लोकतांत्रिक कश्मीर में मानव अधिकारों के साथ रह सके इसके लिए हमें कश्मीरी मुसल्मान, पंडित और अन्य समुदायों के बीच शांती स्थापित करने के कदम उठाने होंगे हम इसके लिए दक्षिन अफरीका, उतरी आयरलेंड और कॉलंबिया से सीख सकते हैं कश्मीरी पंडित और कश्मीरी मुसल्मान एक दूसरे की पीडा सुईकार करके और एक दूसरे के हमदर्द बन के ही आगे बढ़ सकते हैं और शायद इसी से एक नए रोश्णी में एक दूसरे और एक नए कश्मीर की कलपना को देख सकते हैं मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाएं और अपनी राशी चुनें